नमस्कार, F&O की पाठशाला में आपका स्वागत है। मैं हूं मानसी दवे और वायदा बाजार की एबीसीडी में हमारा साथ निभा रहे हैं जी बिजनेस के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंघवी जी। अनिल जी, मार्जिन हम समझ रहे हैं,
देने के लिए तैयार है ना आप? मेंटली प्रिपेयर्ड है कि मार्जिन देना ही पड़ेगा?
मार्जिन देना ही पड़ेगा और एक्सचेंज को मुझ पर भरोसा नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए मुझे मार्जिन देने ही पड़ेंगे।
हाँ, बिना मार्जिन काम नहीं चलेगा, बिल्कुल नहीं है, हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सही।
लेकिन कैश और डेरिवेटिव मार्केट में मार्जिन अलग अलग होते हैं क्या?
हाँ हाँ बिल्कुल, अगर दोनों सेगमेंट अलग अलग है तो मार्जिन भी अलग होंगे।
हम्म,
कैश सेगमेंट अलग है, वायदा कारोबार का सेगमेंट अलग है, डेरिवेटिव सेगमेंट, तो मार्जिन दोनों के लिए अलग अलग है। सिस्टम अलग है, मार्जिन कैलकुलेट करने का तरीका अलग है, कितना मार्जिन होना चाहिए वो चीजें अलग है। तो बिल्कुल निश्चिंत रहें कि दोनों के लिए मार्जिन अलग अलग हैं, अलग अलग तरीके के हैं।
तो यहाँ पे इसे भी याद रखना होगा।
याद क्या रखना है, मतलब सिंपल है, जो सेगमेंट में आप ट्रेड कर रहे हो उसके हिसाब से मार्जिन देना है।
अच्छा, आप हाँ ठीक है, तो आप कैश मार्केट के मार्जिन पहले समझाएं।
कैश मार्केट मतलब जहां आप डिलीवरी लेते हैं या देते हैं, अगर दिन के दौरान पोजीशन खत्म नहीं करते हैं तो, करेक्ट, बराबर है।
हम्म हम्म
तो कैश मार्केट में तीन तरह के मार्जिन लगते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट मार्जिन जो है वो है वार मार्जिन।
ठीक है। वार,
हाँ, वी ए आर, ये सोमवार से शुक्रवार को होने वाले सौदों पर लगता है।
<laughs> अच्छा, इस तरह से आप मुझे याद रहेगा।
हाँ, इसका सोमवार मंगलवार से कंफ्यूजन है, वार मतलब वैल्यू एट रिस्क, <laughs> ठीक है।
ठीक है,
हाँ, तो वैल्यू एट रिस्क मार्जिन जैसा कि नाम से पता चलता है कि आपका कितना पैसा खतरे में है।
हाँ,
हिंदी में कर लीजिए ना, वैल्यू एट रिस्क,
कितनी, हाँ, आपकी कितनी वैल्यू रिस्क पर है।
रिस्क में। अब इसको मैं समझा दूं, समझिए आपने कोई शेयर आज खरीदे,
हम्म,
वार मार्जिन वो मार्जिन है कि जो किसी एक दिन में शेयर कितना ऊपर नीचे हो सकता है वो कैलकुलेट करने की कोशिश करता है उस शेयर के इतिहास के बेसिस पर कि पिछले छह महीनों में उस शेयर ने कितना उतार चढ़ाव दिखाया है दिन के दौरान, और नेक्स्ट डे आज आप ट्रेड करें तो अगले दिन उसके कितने ऊपर नीचे होने की गुंजाइश है।
अच्छा, हम्म
अब आप बोलोगे अगले दिन से मेरा क्या लेन देना, मैं तो कैश मार्केट में ट्रेड कर रही हूं, आज मैंने कैश मार्केट में खरीदा, कल मुझे डिलीवरी लेनी है,
हम्म, हाँ,
करेक्ट है लेना देना। अब मैं आपको समझाना, जो एक्सचेंज है ना वो बहुत दिमाग है उनमें।
हम्म,
कैसे समझिए, आपने सौ रुपए में कोई शेयर खरीदा आज, परसों तक आपको उसकी डिलीवरी लेनी है पैसा भर के, ठीक है ना।
हाँ,
एक्सचेंज ने कहा चलो ठीक है पांच परसेंट मार्जिन ले लेते हैं, इससे ज्यादा क्या शेयर ऊपर नीचे होगा।
ठीक है, हम्म,
समझिए नेक्स्ट डे stock दस परसेंट ऊपर नीचे हो गया तो आप तो बोलेंगे नहीं नहीं मुझे तो डिलीवरी लेनी है, तुम्हारा शेयर तुम ही रखो, पांच परसेंट फालतू का क्यों देना है।
हाँ,
तो इसलिए एक्सचेंज पहले से कैलकुलेशन कर लेता है कि अगले दिन भले ही आप डिलीवरी लेनी है, नेक्स्ट डे कितना ऊपर नीचे हो सकता है वो कैलकुलेट कर लेता है। और वो कैलकुलेट करने का तरीका ये है कि जो भी पिछले छह महीनों में उतार चढ़ाव हुआ है उस stock में, उसका साढ़े तीन गुना
अच्छा,
उतना मार्जिन लेंगे।
पिछले छह महीनों में जितना भी उतार चढ़ाव।
उतार चढ़ाव उसका एवरेज निकाल के, या तो उसका साढ़े तीन गुना, अगर साढ़े तीन गुना कम आ रहा है तो मिनिमम साढ़े सात परसेंट मार्जिन तो लगेगा। यानी कि अगर आपने सौ रुपए के शेयर खरीदे तो साढ़े सात रुपए तो आपको मार्जिन कम से कम देना ही है, और अगर ये साढ़े तीन गुना ज्यादा है तो ज्यादा मार्जिन देना होगा।
हम्म।
इसे वार मार्जिन बोलते हैं।
अच्छा, दोनों में से जो ज्यादा है वो
दोनों में से जो ज्यादा है वो देना पड़ेगा। ठीक है, क्लियर है?
ठीक है।
तो ब्रॉडली आप ये समझ लो, इस कैलकुलेशन में जाओगे ना आप फंस जाओगे।
हम्म।
आप ये समझ लो वार मार्जिन का मतलब है कि साढ़े सात परसेंट तो कोई भी शेयर खरीदो, कितना ही सुस्त रहने दो, कितना ही कम उतार चढ़ाव वाला रहने दो, साढ़े सात परसेंट तो मार्जिन भरना ही भरना है।
भरना ही है।
और अलग अलग ग्रुप के शेयरों के लिए अलग अलग मार्जिन होता है, group one, group two, group three, उसमें मत जाइए, जाएँगे तो बहुत उलझ जाएँगे।
हम्म। अब भरना तो है ही मार्जिन तो।
भरना तो ही है, मन बना ही लिया है, एक्सचेंज जितना बोले चुपचाप सुन लेने का सौदा करना है ना।
हाँ बिल्कुल।
हाँ, इन्वेस्टमेंट करना है, ट्रेड करना है, जो एक्सचेंज बोले उतना वार, वार मार्जिन दे देने का। और वार मार्जिन का मतलब ये है कि उतार चढ़ाव अगले दिन का कवर हो जाए उतना मार्जिन देना है, मिनिमम साढ़े सात परसेंट होता है। और हाँ, एक चीज और है, कई बार ब्रोकर को आप पे भरोसा कम है,
<laughs> अच्छा।
हाँ वो भी हो सकता है ना, तो ब्रोकर एक्सचेंज की जो रिक्वायरमेंट है उससे ज्यादा मांग सकता है, ये ब्रोकर को राइट है।
हम्म।
कई बार ब्रोकर ये भी बोलता पूरा पैसा दो तो आपका ट्रेड करूंगा, ये ब्रोकर का राइट है।
अच्छा।
ऐसा नहीं कि एक्सचेंज ने बोला कि वार मार्जिन पंद्रह परसेंट है तो पंद्रह परसेंट ही ब्रोकर भी खुश है, बोले यार इसका झंझट नहीं चाहिए, ये क्लाइंट पता नहीं कैसा है, क्या है क्या नहीं। तो कभी कभी आपको पूरा भी पैसा मांग सकता है, कभी पंद्रह परसेंट के बजाय पच्चीस भी मांग सकता है, पचास भी मांग सकता है, ये ब्रोकर का राइट है आपसे लेने का।
अच्छा, ऐसा हो सकता है।
हाँ हाँ बिल्कुल, लेकिन हम उसमें नहीं जाते हैं, वो आपकी और ब्रोकर की रिलेशनशिप और पीरियड ऑफ टाइम कैसे बनती, क्या है क्या नहीं, वो छोड़ दीजिए।
हम्म।
जो कैश मार्केट में आप ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, वार मार्जिन का मतलब है कि पिछले छह महीनों का जो उतार चढ़ाव है, या तो उसका साढ़े तीन गुना जितना परसेंट बन के आता है वो, नहीं तो मिनिमम साढ़े सात परसेंट आपको ये मार्जिन देना है। एएसएम वाले स्टॉक्स जो एडिशनल सर्विलेंस मैकेनिज्म में आजकल नया नया चल रहा है, आपने भी सुना होगा, उसमें हंड्रेड परसेंट मार्जिन लगता है।
हाँ।
उसमें कोई वार वार ये सब छोड़ दीजिए, जितने अमाउंट का आप शेयर खरीद रहे हैं पूरा का पूरा पैसा अपफ्रंट देना ही है, सिंपल।
अच्छा, मतलब कोई stock अगर एएसएम में गया है
हाँ, तो सौ रुपए का खरीद रहे हो, पहले सौ रुपए रखो, बाद में सौदा करो।
उसी के बाद
क्लियर है?
अच्छा, ठीक।
वार मार्जिन समझ में आ गया?
हम्म।
डन।
एक ही है ये वार मार्जिन कैश मार्केट में?
और चाहिए?
नहीं, ये ठीक है, यही ज्यादा है।
<laughs> नहीं नहीं, और है, एक ही नहीं है, एक और है,
<laughs>
इनफैक्ट दो है। तो दूसरा मार्जिन होता है जिसको ई एल एम बोलते हैं, extreme loss margin.
अच्छा, ई एल एम, ठीक है।
Extreme loss margin क्या होता है कि मैक्सिमम कितना नुकसान हो सकता है किसी खराब दिन आपका।
हम्म।
भाई हर रोज तो उतना होगा नहीं, लेकिन किसी दिन बहुत कोई किसी stock के लिए कोई बड़ा खराब दिन निकला हो तो उसका कैलकुलेट करने का तरीका है, वो वॉलेटिलिटी जितनी भी होती है उसका डेढ़ गुना गिना जाता है या फिर पांच परसेंट, जिसे वार मार्जिन साढ़े सात परसेंट मिनिमम होना चाहिए, उसी तरह से E L M extreme loss margin minimum पांच परसेंट तो होना चाहिए।
हम्म।
तो अब एक बात आपके समझ में आई, कभी भी आप ट्रेड कर रहे हैं कैश मार्केट में तो साढ़े बारह परसेंट तो आपके पक्के हो गए,
हम्म। साढ़े सात और ये
इतना मार्जिन तो देना ही पड़ेगा, साढ़े सात और पांच, इतना तो देना ही पड़ेगा।
अच्छा।
यानी सौ रुपए का सौदा करना है मतलब साढ़े बारह रुपए तो पहले रख लो आप,
हम्म।
ये तो मिनिमम मार्जिन है। कभी कभी हो सकता है आ, कुछ शेयरों के केस में वार मार्जिन ज्यादा होगा, कुछ शेयरों के केस में एक्सट्रीम लॉस मार्जिन ज्यादा होगा। जितना शेयर वॉलेटाइल ज्यादा है, कोई जेपी एसोसिएट, कोई पीसी ज्वेलर्स, कोई जस्ट डायल, इस तरह के शेयरों में मार्जिन ज्यादा होगा क्योंकि वो बड़े ऊपर नीचे होते हैं। सर्किट टू सर्किट चलने वाले कई सारे कैश मार्केट के स्टॉक्स होते हैं, उनमें मार्जिन ज्यादा होगा, और जो कम ऊपर नीचे होते हैं उनमें ये मार्जिन कम होगा।
हम्म।
लेकिन साढ़े बारह परसेंट तो होना ही होना है, इसको कोई नहीं रोक सकता।
ठीक है,
डन। तीसरा और है, जानना चाहती हैं?
हम्म। अब बता ही दीजिए, दो बता दिए, तीसरे <laughs>
<laughs> जितने मार्जिन जानेंगे उतने ज्यादा पैसे देने पड़ेंगे। लेकिन एक चीज समझ लीजिए, भले पैसे ज्यादा देने पड़ते हैं लेकिन अल्टीमेटली कितने देने हैं, जितने अमाउंट के आप शेयर खरीद रहे हैं उस उससे नहीं नहीं उतने ही कम क्यों, अगर सौ रुपए के शेयर खरीदे तो सौ रुपए देने ही पड़ेंगे, तो मार्जिन उससे ज्यादा नहीं हो सकता।
उससे तो कम ही। हम्म। मतलब मार्जिन। हम्म। हम्म।
एएसएम वाले जो शेयर हैं उसमें भी हंड्रेड परसेंट ही होता है, करेक्ट।
जी।
तो तीसरा मार्जिन होता है mark to market margin.
Mark to market.
हाँ, यानी कि आपने कोई शेयर खरीदा और शाम को सौ रुपए में शेयर खरीदा और शाम को बंद हुआ अट्ठानवे रुपए, तो दो रुपए आपका नुकसान चल रहा है।
हम्म।
हालांकि आप सौ रुपए देके डिलीवरी खरीदेंगे, लेकिन जब तक आप वो पूरी डिलीवरी लेती हैं तब तक शाम को आपको दो रुपए और एक्स्ट्रा दे देने हैं।
अच्छा।
वार मार्जिन और ईएलएम एक्सट्रीम लॉस मार्जिन के साथ साथ दो रुपए आपको मार्क टू मार्केट लॉस वाले मार्जिन भी भरने हैं।
Mark to market, M to M.
Mark to market M to M loss बोल दो उसको, ये कह, या एम टू एम कभी प्रॉफिट भी हो सकता है, लेकिन हम लॉस की बात करेंगे अगर आपका शेयर नीचे बंद हुआ है तो वो एक्स्ट्रा मार्जिन एक्सचेंज आपसे मांगेगा ब्रोकर के थ्रू।
जी।
तो ये कैश मार्केट में अगर आप ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, ये सिर्फ कैश मार्केट के वायदा कारोबार के तरीके अलग है, मार्जिन कैलकुलेट करने के मार्जिन अलग है। ये सिर्फ कैश मार्केट के जहां आप डिलीवरी वाले ट्रेड करते हैं, इंट्राडे ट्रेड करते हैं, एंड ऑफ डे आपकी कोई पोजीशन रह गई, तो ये तीन तरह के मार्जिन आपको भरने पड़ते हैं, वार, ईएलएम और एम टू एम मार्जिन।
चलिए, तो कैश मार्केट में मार्जिन ये तो हमने जान लिया, लेकिन डेरिवेटिव मार्केट्स में क्या मार्जिन के तरीके हैं ये हम जानेंगे अगली क्लास में। आप बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।